हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo V30 Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम <coughs> स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपका फ़ोन स्लो चार्ज होता है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, देखिए सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन का ना फाइल का ऐप ओपन करना है, ठीक है। इसमें आपको नीचे ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। इस वाले पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिल जाता है एंड्रॉइड सिस्टम। एंड्रॉइड सिस्टम पर टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे स्टोरेज एंड कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पर आपको एक क्लियर कैच का ऑप्शन टैप करना है, तो आपका ये कैच के सामने डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिस्टम अपडेट आपको लिखना है। आपको नीचे सिस्टम अपडेट का ये ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर लिखा हुआ दिखाई देता है तो इसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। दोस्तों आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है, कभी भी आप फोन को चार्ज करेंगे तो अपने फोन के साथ वाला चार्जर आपको हमेशा यूज करना है। कभी कभार ऐसा होता है हम किसी भी दूसरे फोन का चार्जर यूज कर लेते हैं तो उससे हमारा फोन जो है स्लो चार्ज होता है। देखिए दूसरे फोन का जो चार्जर है वो हमारे फोन को चार्ज करता तो है लेकिन स्लो करता है, क्योंकि देखिए दूसरे फोन का जो चार्जर होता है वो हमारे फोन को अच्छे से सपोर्ट नहीं कर पाता है, ठीक है। देखिए आपको एक काम और करना है, आपके चार्जर का जो पीछे वाला वायर है इसे आपको एक बार चेंज कर लेना है, ठीक है ना, इससे भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे ऑप्शन मिलता है erase all data factory reset, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। Erase all data factory reset पे टैप करेंगे तो आपके अगले पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखना है, आपके फोन का जो डेटा है ना उसका बैकअप ले लीजिए, और दूसरी बात ये ध्यान रखना है, आपके फोन की जो जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड है उसे आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है ना। मेरे बताए हुए प्रोसेस से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए प्रोसेस से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है, देखिए आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर है ना वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फोन वहाँ पर दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसके कारण आपका फोन स्लो चार्ज हो रहा है। मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए, ठीक है।